तो हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में सीखेंगे कि आप अपने pan card ko aadhaar card से किस तरीके से लिंक कर सकते हैं। तो अगर आपने अभी तक अपने pan card ko aadhaar card से लिंक नहीं किए हैं तो आपका जो pan card है वो बंद कर दिया गया है, यानी कि दोस्तों आप किसी भी तरीके से अपने pan card को इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों आपको एक हज़ार रुपये का लेट फीस देना होगा, यानी कि आपको एक हज़ार रुपये की यहाँ पे पेनाल्टी देनी होगी। उसके बाद दोस्तों आप खुद से ही अपने मोबाइल फोन से बड़ी आसानी के साथ अपने pan card ko aadhaar card से लिंक कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाने वाले हैं, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों pan card ko aadhaar card से लिंक करने के लिए आपको इस वेबसाइट के ऊपर आ जाना है। इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहां पे क्लिक करके आप डायरेक्ट इस पेज पर आ जाएंगे। या फिर दोस्तों आप अपने गूगल क्रोम ब्राउजर में टाइप करेंगे income tax dot G O V dot in, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। सर्च करेंगे तो आप इस पेज पर आ जाएंगे, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं लिंक आधार स्टेटस का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर दोस्तों आपको क्लिक करके आपको सबसे पहले अपना स्टेटस चेक करना है कि आपका जो pan card है आधार कार्ड से लिंक है या फिर नहीं है। लिंक आधार स्टेटस के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना है। यहाँ पे देख सकते हैं आधार नंबर डालने के लिए आ जाएगा, तो यहाँ पे आप अपना आधार कार्ड नंबर डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं व्यू लिंक आधार स्टेटस, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मेरा जो पैन कार्ड है आधार कार्ड से लिंक नहीं है, तो इसको हमें जो है तो लिंक करना है। इसके लिए दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं लिंक आधार का ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर आपको सिंपल से एक बार क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। थोड़ा सा आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। यहाँ पे देख सकते हैं आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना है और नीचे यहाँ पे आधार नंबर डालना है। उसके बाद नीचे देख सकते हैं वैलिडेट का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों वैलिडेट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मेरा जो पैन कार्ड है आधार कार्ड से लिंक नहीं है, तो इसलिए यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा। Payment details not fund for this PAN, कुछ इस तरीके से यहाँ पर देखने को आ जाता है। दोस्तों आपको एक हजार रुपए का लेट फीस देना होगा, यानी कि पेनाल्टी आपको देना होगा, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों नीचे साइड आप लोग देख सकते हैं कंटिन्यू टू पे का ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपके सामने नया पेज ओपन हो जाएगा, तो यहाँ पे देख सकते हैं पैन नंबर डालने के लिए आ जाएगा, तो यहाँ पे आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना है। यहाँ पर देख सकते हैं कंफर्म पैन कार्ड नंबर आपको डालना होगा। उसके बाद नीचे यहाँ पे मोबाइल नंबर डालने के लिए आ जाएगा, तो यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। उसके बाद सिंपल सा आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे डालना है और सिंपल सा आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं you have successfully verified, यहाँ पे आपको देखने को आ जाएगा। यहाँ पे आपका पैन कार्ड नंबर देखने को मिल जाएगा, आपका जो भी नाम होगा यहाँ पे आपको सारा कुछ देखने को मिल जाता है। उसके बाद सिंपल सा आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने नया पेज ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं।
दोस्तों यहीं पर काफ़ी सारे लोग गलती करते हैं, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे देख सकते हैं इनकम टैक्स का आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। बस यहाँ पे प्रोसीड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों प्रोसीड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं न्यू पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं असेसमेंट ईयर आ जाएगा, तो यहाँ पे आपको 2024 और 25 वाले को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों नीचे यहाँ पर देख सकते हैं टाइप ऑफ पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा, तो सिंपल से एक बार इस बॉक्स के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे साइड देख सकते हैं अदर रिसिप्ट 500 का ऑप्शन आएगा, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। देख सकते हैं सब टाइप ऑफ पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा, तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्री फॉर डिले इस वाले ऑप्शन को आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद सिंपल सा नीचे कंटिन्यू को ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपके सामने एक और नया पेज ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको जो एक हजार रुपए का पेनाल्टी है, लेट चार्ज है, तो यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाता है। उसके बाद सिंपल सा आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको एक हजार रुपए का पेमेंट करना होगा। इसके लिए दोस्तों यहाँ पे आपके सामने काफी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि आप अपने नेट बैंकिंग के माध्यम से भी यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। अगर आपके पास डेबिट कार्ड है तो डेबिट कार्ड को सेलेक्ट करके आप अपने डेबिट कार्ड की डिटेल्स को डाल के एक हजार रुपए का पेमेंट कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप फोन पे, गूगल पे की मदद से पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पे लास्ट में आपको पेमेंट गेटवे का ऑप्शन मिल जाता है, इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बैंक सेलेक्ट करने के लिए आ जाएगा, तो यहाँ पर दोस्तों आप कोई भी एक बैंक को सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे दोस्तों मैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को सेलेक्ट कर लिया है। यहाँ पर दोस्तों बैंक सेलेक्ट करने के बाद नीचे साइड आपको कंटिन्यू को ऑप्शन मिल जाता है, तो सिंपल से एक बार आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने पेमेंट डिटेल्स देखने को मिल जाएगी। स्क्रॉल डाउन करके सबसे नीचे आ जाना है, तो यहाँ पे पे नाउ का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं टर्म्स को एक्सेप्ट करने के लिए आ जाएगा, तो यहाँ पे आप लोग इसको चाहें तो पढ़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं I agree का ऑप्शन मिल जाएगा, छोटा सा बॉक्स है, इसमें आपको टिक मार्क लगाना है। उसके बाद सिंपल सा आपको सबमिट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने देख सकते हैं नेट बैंकिंग का भी ऑप्शन आ जाएगा और नीचे यहाँ पर देख सकते हैं यूपीआई से भी आप पेमेंट कर सकते हैं, जैसे कि फ़ोन पे, गूगल पे से। तो यहाँ पे सिंपल सा मैं यूपीआई वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाता है, वीपीए और यहाँ पे नीचे क्यूआर कोड का। तो सिंपल सा यहाँ पे मैं क्यूआर कोड वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और कंफर्म वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने क्यूआर कोड भी निकल के आ जाएगा, तो इससे भी आप पेमेंट कर सकते हैं। सिंपल सा यहाँ पे पे नाउ वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। सामने काफ़ी सारे ऑप्शन निकल के आ जाएंगे, तो आप किससे पेमेंट करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पे मैं फ़ोन पे को सेलेक्ट कर लेता हूँ।
तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं डायरेक्ट फ़ोन पे ऐप के अंदर आ चुके हैं और यहाँ से हम पेमेंट कर लेते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मेरा जो एक हज़ार रुपये का पेमेंट है सक्सेसफुली हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना है।
पेमेंट
पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। एक हज़ार रुपये पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा।
एक
यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ से दोस्तों आप अपना चालान भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाता है, सिंपल सा यहाँ पे क्लिक करेंगे, आपका जो चालान रहेगा एक हज़ार रुपये का वो डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद सिंपल सा आपको बैक आ जाना है और दोबारा से आपको लिंक आधार वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे देख सकते हैं आपको सबसे पहले पैन कार्ड नंबर डालना है।
नीचे
यहाँ पे आप अपना आधार कार्ड नंबर डालेंगे और यहाँ पर नीचे वैलिडेट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे चालान सीरियल नंबर भी आपको देखने को मिल जाता है, यानी कि यहाँ पे जो आपका पेमेंट है रिफ्लेक्ट हो जाता है। उसके बाद नीचे यहाँ पे कंटिन्यू को ऑप्शन मिल जाता है, इसके ऊपर सिंपल सा आपको क्लिक करना है।
यहाँ
यहाँ पर दोस्तों आपको अपना नाम डालना है, नाम वही डालना है जो आपका आधार कार्ड में है।
उस
उसके बाद दोस्तों नीचे साइड यहाँ पे मोबाइल नंबर डालने के लिए आ जाएगा, तो यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे नीचे देख सकते हैं I agree का ऑप्शन मिल जाता है, छोटा सा बॉक्स है, इस बॉक्स में आपको टिक मार्क लगा लेना।
उस
उसके बाद सिंपल सा आपको लिंक आधार वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, तो उस ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे, वो सिंपल सा वैलिडेट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा।
उसके
यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि आपका जो पैन कार्ड आधार से लिंक का प्रोसेस है वो भेज दिया गया है और यहाँ पर आपका 48 घंटे के अंदर आपका जो पैन कार्ड है आधार कार्ड से लिंक कर दिया जाएगा।
या
यहाँ पर दोस्तों आपको 48 घंटे का वेट करना है, आपका जो पैन कार्ड है आधार कार्ड से लिंक कर दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको अपना स्टेटस भी चेक करना है कि आपका जो पैन कार्ड है आधार कार्ड से लिंक हुआ है या फिर नहीं हुआ है।
है
स्टेटस चेक करने के लिए आपको सिंपल सा बैक आ जाना है।
और
यहाँ पे सिंपल सा देख सकते हैं लिंक आधार स्टेटस का ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे।
उसके।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप अपना पैन कार्ड नंबर डालेंगे। नीचे यहाँ पे देख सकते हैं आधार नंबर डालने के लिए आ जाएगा, तो यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड नंबर डालना है। उसके बाद नीचे यहाँ पे देख सकते हैं व्यू लिंक आधार स्टेटस, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं अगर आपका पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक हो जाएगा तो यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा कुछ इस तरीके से। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मेरा जो पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक हो चुका है, तो कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा। सो आप लोग भी इसी तरीके से अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक कर सकते हैं। I hope कि यह वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा, तो वीडियो को एक लाइक जरूर से करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।